दोस्तों, 8 नवंबर 2022 को चंद्र ग्रहण। आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण का सही समय, भारत में कब दिखेगा ग्रहण, सूतक काल, प्रभाव और सावधानियाँ। दोस्तों, साल 2022 के आखिरी सूर्य ग्रहण के बाद अब साल का आखिरी चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है। आखिरी सूर्य ग्रहण दिवाली के अगले दिन लगा था। वही आखिरी चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण के ठीक 15 दिन बाद देव दिवाली के दिन यानी 8 नवंबर को लगने जा रहा है। आपको बता दें कि यह साल का आखिरी और दूसरा चंद्र ग्रहण होगा। पहला चंद्र ग्रहण 16 मई 2022 को लगा था। 8 नवंबर को कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि है। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को देव दिवाली का पर्व मनाया जाता है। ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार देव दिवाली के दिन चंद्र ग्रहण लगने से इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। आइए जानते हैं 8 नवंबर 2022 को लगने वाले चंद्र ग्रहण की संपूर्ण जानकारी। साल 2022 का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 8 नवंबर को शाम करीबन पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक चंद्र ग्रहण के दौरान सूतक काल का समय ग्रहण के शुरू होने के 9 घंटे पहले लग जाता है। ये चंद्र ग्रहण भारत के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा, इसलिए चंद्र ग्रहण का सूतक काल मान्य होगा। साल 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण भारत समेत कई एशियाई द्वीपों, दक्षिण पूर्वी यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी व दक्षिण अमेरिका, पैसिफिक, अटलांटिक और हिंद महासागर में दिखाई देगा। आपको बता दें, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण होता है। 8 नवंबर को लगने वाले चंद्र ग्रहण का 5 राशियों पर सबसे ज्यादा असर होगा, इसलिए इन राशि के जातकों को बहुत संभल कर रहने की सलाह दी जाती है। चंद्र ग्रहण के दिन वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि के जातकों को बहुत संभल कर रहना होगा।
इन जातकों को सेहत, आर्थिक करियर और कारोबार के मोर्चे पर नुकसान झेलना पड़ सकता है। 8 नवंबर 2022 को चंद्र ग्रहण के दौरान हमें कोई भी मांगलिक कार्य अर्थात शुभ कार्य किसी सूरत में नहीं करना है। चंद्र ग्रहण के दौरान किसी भी परिस्थिति में हमें भगवान की प्रतिमाओं को अपने हाथों से नहीं छूना चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान घर आंगन में लगे तुलसी के पौधे को बिल्कुल भी छूना नहीं चाहिए। चंद्र ग्रहण जब तक समाप्त नहीं होता है तब तक भोजन नहीं करना चाहिए। ग्रहण खत्म होने के बाद स्नान कर भोजन करना चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती को चाकू का इस्तेमाल किसी हालत में नहीं करना चाहिए, बच्चे पर इसका असर पड़ता है। साथ ही गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। ग्रहण के समय भगवान शिव के मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। धन्यवाद।